नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आज के इस नहीं वीडियो में मैं बात कर रहा हूं बिहार स्टुडेंट क्रेडिट काड यूजना दोस्तों जो भी कंडिडेट दस मही या बारवी पास है उन लोग के लिए जो बिहार सरकार के द्वारा जो चार लाग कलोन मिलता है उ इसका क्या प्रोसेस है और इसका अपलाई कैसे होता है इस प्रोसेस में आपको बैंक नहीं जाना पड़ता है आपको जो भी प्रोसेस होता है जो की ऑनलेन का प्रोसेस है और इसके बाद जो अगर आपके अगल बगल में DRCC ऑफिस होता है तो वहां जाके कुछ हमेशा जल्द जल्द बताता रहो और आपको नया information देता रहों कि कैसे आप लोग क्या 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 कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को start करते हैं बिहार तो ऐसे में क्या होता है कि इसके तो यह रहता है इस प्रकार लिखे दिया गया है तो इस क्रेट कार्युजिना के तहज आपको है चार लग का तक भी यार एक्टुडेंट केट कार्युजिना तक का मदद मिलता ठीक है चार लग तक का जो की आपको आपको जनकारी के अनुसा पता दे कि इसका जुब आरम स्रीज नितिश कुमार जी के द्वारा आपको दो अक्टुबर दोए 16 में किया गया था ठीक है त किसी कारण से उसको 12 परने के बाद अपना जो उसका खर्चा होता था जो भी सब्यक्त जो चीज के लिए पढ़ाए करना चाहते तो उनको पैसे की दिखत तो वह नहीं पढ़ पाते थे तो इस वज़ह से इसके लिए श्रीनितिश कुमार जी के द्वारा ये चलाया गया अ लोन तो चुका नहीं मंगर इत्मी क्या मिलता है जो कि आप पढ़ने के लिए तो जो भी कंडिडेट जीस भी तयारी कर जो भी चीज ते लिए पराइं करते तो लोग चाहते कि हम लोग परने मुंको दिख्यात और तो पैसा ले या तो लोग ले के पढ़ सकते हैं तो चले दोस्तों वीडियों तो और जानते इस पर क्रिया में क्या होता है दोस्तों कि इस से जुरी चोटी-चोटी जर्णकार या भी सर्फ को बताएगे सकता है ठीक है इसका क्या पातता होगा जो भी कंडिडिट इसमें क्या डॉकुमेंट लग यह सब के बारे में ठीक है चलिए इस परकार से इसमें सबसे पहले यहां पर दिया गया जो यह स्कीम का नाम है बिहार स्टुट्ट केट यूजना दोजार तैस चौबीस हर साल का किया रहता है इसमें को यह सितल तो इसमें क्या ह्यां दोष्तों जो भी इसमें ल kepada क्या आठिक है यह आपको और इसका क्या प्रोसेस है दोस्तों वीडियो में से आप अभी तक अगर देखें तो तो अच्छा से देखेंगे में था धीरी आपको बताऊंगा मंगर पूरा क्लियर बताऊंगा तक आपको ज्यादा परिशानी नहीं और आप भी खुद इसको अपलाई भी कर सकते हैं बताऊंगा पहले बताऊंगा आज आपको पूरा बताऊंगे क्या कैसे क्या डोकुमेंट चाहिए अगर आप फॉर्म भरना चाहिए तो इसका वीडियो भी बनाऊंगा कि आप कैसे फॉर्म को अपलाई करेंगे तो दोस्तों यहां पर एक चीक क्लियर कर दिया गया है कि जो भी कंडिडेट बारवी कंच्छा पास की है वह आगे की पढ़ाई के लिए सक्षप नहीं होते तो उन्हें चार लग तक का वितिया सहायता रासे अपलवत कराई जाती है जो भी कंडिडेट इसमें ब्याद जो देना बनता है उसके लिए दिया गया है कि केवल यह राज के चात चात्र को ही दिया जाएगा और इसलाब को लेने के लिए चात्-चात्र कहीं उच्छा प्राथ करने के लिए दाखिला वह या इस लोन में सुर्ण सब्सक्राइब के सुल कि साथ में खाने पीने पाट्टे क्रम सामगडी से संबंदित खर्चे सामिन होंगे ठीक है इस पास कंप्लीट होंगे वैसे कंडी जो लेंगे तो उनके लिए क्या सिस्टम में उसको समझ दें यह जो आपको लोन मिलता है इसमें आपको 42 वर्स के लिए इसको उठा सकते हैं अब आपने लोन लिया इसमें को टाइम मिलेगा इसको चुकाने का 42 वर्स तक ठीक है आप हम लो इस प्रकार से दोस्तों इसमें आपको टोटल जो है एक 40-42 प्रकार के टोटल कोर्स है यहां पर दिखा गया बैसे कोर्स जो है 42 कोर्स में अगर दाखिल करवाते हैं तो इसमें जो भी कंडिडेट इसमें से किसी भी परकार का पढ़ाई कर रहे हैं जो यहां पर कोर्स अगर लिखा हुआ है और आप पढ़ रहे हैं पढ़ना चाहते हैं तो आप इसके लिए क्रेडिट लोन ले सकते हैं बिहार एस्ट्रोडिंट करेड़ कार्ट के द्वारा तो जो भी कंडिडेट इसमें लेना चाहते हैं वो इसके वेबसाइट पर जाके ऑनलाइन तो खड़ी लेंगे अब इसके जो डोकुमेंट है इसके बारे मैं आपको तरह से बता दू कि इसमें कुछ क्वेश्चन है आप लोग के जैसे कि कैसे और किसको मिलेगा इसका लाव क्या क्या दस्तावेज लाएगा कितने दिनों में लोन मिलेगा कब तक चुका सकते हैं लोन लोन लेने से पहले जरूर देखे ठीक है तो इस परकार से सिस्टम को समझ लिजे कि इसमें आपको आबेदक काधार कर लाएगा जो डोकुमेंट आपको पूछ रहे थे डसमी और बार्वे मातापिता और गारेंटर जो भी आफ लोग के गरेंटर इढ़ीए उनका मातापिता और गAREंटर के दो फोटो लगेंगे निवास प्रमान पत्र आई प्रमान पत्र आवेदक का फोटो गराप बैंक कैंस पासबुक मातापिता के खात ही हैं पैखन पन्हों पैखन है ये आपको इतना सारा डोकुमेन्ट Cake आपको पहले होना चाहिए माल लिदी आप इस तेया जँए करते हैं उप पैपर होना चाहिए तब ही आप इसका अप्ना कर सकते हैं चलिए इसके बाद OC कि बीहार hop के घाशना के तहग दो अब को पत्रति के लिए आप घार के निवासी नहें चाहीए मानिता सब्सक्राँधी एक बार अमेधिन कर दिए एक आपको अपने कर देते हैं तो आपकी याद की जाती है जिसके द्वारा दियेगे सभी दस्तावाइज जाच की जाती है और सत्यापन करने के बाद ही आपको जो बैलेंस मिलता है जो रासी मिलती है उसकी सुकिती परदान होती है ठीक है चलिए इसके बाद यहां पर दिया गया कि बिहार स्ट्रेंट के डियाज के जो लोन ह करें step by step exactly movement आप लोग किस और कि इस पूर्स की पोड़ा नामा पर लिखा हुआ है आपको अगर स्फीडियों में पॉल्स प отвеч करके नहीं समझ में आता है सब्सक्रेंद्दे awfully जिए वैसे नहीं समझ में आता है तो आप इसके में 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 सकते हैं या आपको Online Update STM बिहार जो है इसके साइट पे भी इसका जो लिंक दिया गया है आप वहां से भी चेक कर सकते ठीक है दुस्तों जो आपको इसमें किस परकार का लोन है और मतलब कितना डॉकुमेंट लगे यह सब चीज़ा को किलियर कर दिया गया है ठीक है और इसमें आपको जो ब्याज़दर है वह कितना परसेंट है वह भी चिख के लिए इसमें दुर्श्तों एक चीज़े अध्यान रखेगा जो भी फीमेल कंडिट है अब मेल कंडिट है फीमेल जो भी कंडिट है और वह लोग जो अप्लाइक करती है तो उनको एक परसेंट ही लगता है ठीक है जब पूरा काम कर लेंगे तो आपको एक बड़ी आर्सीटी ओफिस में जाके जो आपके अगल बगल पड़ता होगा आपको वहां जाके आपका डोकुमेंट आपका पेपर सब जमां करना होता है तो इसके लिए आपको सबसे पहले जो जितना डोकुमेंट है यह सब आप आपको बना करना होता है तो अगर आप लोग को वीडियो में कुछ नहीं समझ मैं तो आप पिली मुझे कमेंट कीजेगा मैं आपको इसका जवाब जरूर दोंगा और नेक्स्ट वीडियो मिलते दोस्तों जब मैं आपका वीडियो बना के बताऊंगा कि आपको थैंक दूस्तों